बाले बालो बच्चों, आज हम पड़ेंगे बाल अदालत, बाला अदालत जो पाट जो है, इसमें परियावरन संपरक्षन के लिए इसमें बताया गया है, बाला अदालत पाट से आपको जैसे की पोस्टर बनाई इस तरह के प्रशने आएंगे, या तो नारे लिखे या सूचना, या मित्रको पत्र, इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे, इस पाट का उन्मुखी करन, हरे बरे जंगल, जह जहाते पक्षी, आज कलपना के विशे बन गए हैं, कलपना के विशे बन गए हैं, मतलब हरे बरे जंगल, हम जितनी आबादी बढ़ते जा रही हैं, और हरे बरे जंगल सिकुडते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं, भूकम, बाड, आधी, प्रकृती की ओर से मनुष्य को दी गई छेता वनी हैं, परन्तु सब कुछ जानते आज मानव इसे अंधेखा कर रहा है, प्रकृती की नश्वर्ता ही हमें क्या दे रहा है, भूकम, परबाड इस तरह आके आ रहे हैं, फिर भी हम लोग अंधेखा कर रहे हैं, वास्तविक्ता यह है कि बढ़ती आबादी और आधनिक जीवन की विभुन आवशक्ताओं की प आठा जा रहा है, इसी वज़ा से भूकम परबाड आ रहे हैं, जिसके कारण मौसम चक्र बदला और परणाम स्वरूप कहीं सूखा और कहीं बाड देखने को मिलती हैं, मनुष आज पेड़ पौदों से नाता तोर्ने के दुश्परिनाम जेल रहा है, ये सारे कारणाम किस हो रहे हैं, मनुष द्वारा, तो हमें क्या करना है, पर्यावरन को बचाए रखना है, इस पाट का उद्धेश, छात्रों को साहित में एकांग की विधा से परिचित कराना, एकांग की मतलब एक ही विशे के बारे में वहां पर समझाया जाता है, एकांग की लेखन के लिए प्रियरित करना, समवाद बोलने के कोशल का विकास करना, भाशावा रचना शैली की विविद्धा से अवगत कराना आधी इस पाट के मुख्यों द्धेश है, इस पाट का विशय प्रवेश, विशय प्रवेश में पर्यावरन के बिगनने से आगामी भविश्य में और कई समस्यां उत्पन हो सकती है, पर्यावरन हमारा रक्षा कवच है, इसका समरक्षन करना हमारा कर्तव यह है, इस पाट में समझाया गया है, बाल अदालत में दो मुकतमे चले, पहला मुकतम जो है घिसाराम नामक लकडी व्यापर पर जंगल के पेड काटने का आरोप लगाया और पता चला कि जिस आराम लकडी का खांदानी व्यापरी है, अनपड होने के कारण उसे पेडों का महत पता नहीं था, यह विशय अति सम्वेदनशील है, सम्वेदनशील मतलब वेरी सेंसिटिव, हमें इस बात पर विचार करना ही होगा, कि अशिक्षा के कारण हो रहे प प्रकार रोका जाए, अंतितहा बाल अदालत ने घिसाराम को एक अद्भुत सजाद सुनाई दी है, वह है सव पेड लगाने तथा साल भर उनकी देखभाल करने की सजाद सुनाई गई है, इससे क्या होता है, इससे पर्यावरन का लाब भी हो जाएगा, और घिसाराम को जे देल भी नहीं जाना पड़ा, दूसरा मुगत्मा जो है किरोडिमल का, किरोडिमल जो है उध्योगपती है, उसके फैक्तरी का गंदा पानी और तमाम कूडा कचरा नहर में बहाया जाता था, इससे नहर का पानी प्रदूशित हो रहा है, फैक्तरी की चिमनी, चिमनियों के दुए से गाउन वालों को सांस लेने में बहुत परेशानी हो रही थी और सांस का रोक हो रहे थे, बहस में बालुम हुआ कि घीसाराम सूसता है कि बहुत पानी कभी गंदा नहीं हो सकता, इसका मतलब है कि किरोडिमल को केवल किताबी ग्नान था, किताबी मतलब पड़ा लिखा हुआ है, परंतु उसे अनुभव नहीं था, हमें पड़ाई के साथ साथ अनुभव की भी आवशकता है, उसने अपने अनुभव का प्रयोग नहीं किया था, बाल अदालत ध्वारा किरोडि मल को फैक्टरी की चिम्नियों को उंचा करवाने का आदेश दिया गया, और साथ में फैक्टरी का कूडा कचरा नहर में बहानाब बंद करके, अपने खर्चे पर नहर की सफाई कराने को कहा गया, गाउं के पर्यावरन समरक्षन की योजनाओं में अपनी आई का दो प्रतिशत खर्च करने का सुझाओ दिया गया, जितना भी वो कामाता है उसमें से दो प्रतिशत वो गाउं के योजनाओं में गाउं की समरक्षन के लिए गाउं के परियावरन के समरक्षन के लिए खर्चा करना आवश्चक है इस प्रकार बाला दालत ने अपराधियों को पर्यावरन समरक्षन के लिए प्रेरित वा बाधित किया लोगों ने बाला दालत के फैसलों को सराहना की इसमें पर्यावरन समरक्षन के प्रती जागरुत्ता का प्रदान की गई है और बाला दालत में दो मुकद में चलाए गए वह है तो एक तो है गुशाराम दूसरा है किरोडी मल है ना तो यहाँ पर बाला दालत में कल जो मुकद में चले उसमें भविश्ची के लिए अत्यंत महत्व रखते हैं क्योंकि यह मुकद में पर्यावरन समरक्षन से संबंदित है। घीसाराम पर जंगल के पेड़ों को काटने का आरोप लगा है और किरोडि मल पर गाउं में पर्यावरन प्रदुशित करने के लिए। उनकी सजा जो खास बात यह थी कि इसमें पर्यावरन की क्षती को ही पूर्ण करने की व्यवस्ता की गई ही। दूसरा मुकद मा सेट किरोडि मल पर था। किरोडि मल आरोप है कि वह फैक्टरी के गंदे पानी और तमाम कूडे कचरे को गाउं के पास बहने वाली नहर में फैलाता है और जिससे नहर का पानी प्रदुशित हो रहा है। फैक्टरी की नियू से निकलने वाला मतलब चिमनी से जो निकलने वाला धुआ है सभी ग्राम वासियों के स्वास्त पर प्रभावित कर रहा है। जर्ज साहब ने उसके लिए भी विशेश सजाब का प्रावधान करते हुए कहा कि वह एक सप्ता के बीतर वह अपनी फैक्टरी की चिमनीयों को पूरा करवाएं मतलब उंचाई बढ़ाई जाए और फैक्टरी के कुडे कचरे को खुद के जो खुद नहर बनाई जो है उस तरा इसकी सफाई की वबस्ता करने की सजा सुनाई गई है गाओं का धनी वक्ती होने के नाते बहचाये कि वह अपने गाओं के पर्यावरन समरक्षन की योजनाव में अपनी आय का दो प्रतिशत खर्च करे इसके लोगों से लोगों के सामने एक उधाहरन प्रस्तुत होग इस प्रकार सभी पर्यावरन के प्रती अपने दायतु को लेकर सजग हो सकेंगे। इस मुकद में से एक महत्वपुन बात उभर कर आई कि पर्यावरन के खत्रे के पीछे एक कारण लोगों का अशिक्षित तथा कानून से अंजान होना भी है। अतहां लोगों को पर्यावरन के समरक्षन हे तो शिक्षा द्वारा जाग़ुक करने के लिए कदम उठाने में देरी नहीं करनी चाहिए। तो बच्चों बाल अधालत में हमने यह सिका कि पर्यावरन को रक्षा करने का दायतु हमारे ही हातों है। तो बच्चों मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पार समझ में आया हो धन्यवाद